हेलो एप्रिवान कैसे हैं आप सब आप बहुत अच्छा होगे तो आज हम लोग डिसकुस करना चाहते हैं हेलिकल पार्थ औफ मुविंग चार्ज इन मैगनेटिक फूल्ड आप लोग लिनियर बढ़ चुके हो सरकल में भी घूम चुके हो अब हेलिकल कैसे घूमा जाए उसक हम उसकी बाद करें कैसे देखेंगे तैसे पहले हेडिग डालते हैं हम लोग ठीक है तो आग्या है क Meinung का है ऑफ मुविंग चार्ज मोविंग चारज इन मैगनेटिक फीड मैगनेटिक फील्ड में moving charge helical path बनाने बाला है तो आपने कहा है सर कैसे बनाएगा हम भी देखेंगे सर बनने नहीं देंगे उसको अरे आप नहीं बनने दोगे हम बनना के छोड़ेंगे competition चला आपका रहाणा चीक है तो सबसे पहली बात है कि अगर हम बात करें magnetic force के बारे में तो magnetic force होता क्या है यह होता है Q multiply by V vector cross B vector ठीक है और अगर इसको आप लिखना चाहें तो यह होता है Fm is equal to यह vector form में है यह जाएगा Q V B multiply by sin of theta और इस theta के अंतर आप दो काम कर चुके हो theta का value आप पूट कर चुके हो एक बार 0 degree and 180 degree 180 degree पूट कर चुके हो 0 degree पूट कर चुके हो और ऐसे situation में क्या हुआ था आपने का असर ऐसे situation के अंदर एक बार V और B दोनों क्या हो गए थे parallel और एक बार V और B आप के हो गए थे सर जी opposite ठीक है यहाँ पर theta का value कितना था 180 degree और यहाँ पर theta का value कितना था 0 degree और दोनों ही case के अंदर आपका magnetic force का value कितना आया था 0 magnetic force का value कितना आया था 0 और 0 आने का क्या मतलब है हमने यहाँ conclude किया था last session के थोड़ी सी बात है repeat कर रहे है क्योंकि जरूरत है यहाँ पर जरूरत है इसलिकर में ठीक है तो FM का value कितना आया 0 आया magnetic force 0 आया इसका मतलब क्या है if if magnetic field if magnetic field and velocity vector and velocity vector are parallel parallel and anti-parallel antiparallel then then no magnetic force no magnetic force on particle particle कैसा है charged है charged particle के उपर कोई force नहीं लगेगा अगर force नहीं लगेगा तो उसकी वज़े से होगा क्या आपने का सर यह तो रहुत आसाम सी बात है इसका मतलब है कि particle will follow straight line particle will follow will follow straight line किसको follow करेगा straight line को follow करेगा very good very good very good very good तो यह तो first situation था जिसमें 0 बहुत था तो आपने का सर अब क्या करें मैंने का भई अब आप इसको 90 degree कर दो क्यों कर रहे हो पहले तो कर चुकर डिसकस कोई बाद नहीं बेटा एक बार और कर लो theta आपने 90 degree पुट किया जैसे theta आपने 90 degree पुट किया तो fm का value हो गया qvb sin91 magnetic force कैसा हो गया बेटा? Maximum और आपको पता है कि magnetic force is always perpendicular to v and magnetic force is always perpendicular to b हमेशा या रखना कि force हमेशा motion के भी perpendicular होता है magnetic field के भी perpendicular होता है दोनों के भी perpendicular होता है और ऐसा जब आपने किया था वहाँ पर तो उसकी वज़े से क्या हुआ था? इसकी वज़े से हर point की उपर force center की तरफ लगता था और यहाँ पर आप बोलते थे कि एक circle motion कैसा motion था? circular motion circular motion will be there will be there due to magnetic force magnetic force की वज़े से क्या होगा? circular motion motion के नाम क्या है? circle motion यह circular circular motion कैसे आया था? हम लोग palm rule से ही calculation कर सकते है direction कि तरफ और होगा force का direction पता लगाना है तो यह तो आपको यह end cap होता है यहाँ पर direction पता लगाना होता है तो कैसे पता लगाते है वह आपको बता देते है तो यह मैं आपको calculate करके दो तो कैसे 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 गोंता रहता है centry तरफ force लगता है वह सब आप calculate करना जान गए हो नहीं जानते हो अभी करके दिखा देते हैं एक ले लेते हैं value और अभी आपको करके दिखा देते हैं थीक है, चलो ले लेते है, चोटा से ले लेते हैं अमक्या दिखके हैं आपको बोला गया यह हमारा एक downward direction में जाता हुआ magnetic field हमने ले लिया ठीक है, तो downward direction में जाता हुआ दोस्ट अमने ले लिया, magnetic field थीक है थोड़ा बनाना बढ़ता है एक बना देंगे डोट तो बोलोगे सर उसकी चारो तरफ यह बना देंगे, ऐसा नहीं होता है, आपको पूरा करना होता है, तो केलिए काफी सारे magnetic field हमें चलिए, तो यह ज्यादा बनाने का कोई आप से पूचे कि इतना सारे क्यों बनाएं तो आप बलोगे, uniform magnetic field है, कैसा है, uniform magnetic field है, तो यह अंदर जा रहा है, आप वीक इधर लूम है, इधर लेलो, इधर लेलो, जहां मारजी लेलो, कोई फरखने पड़ता है, 90 degree होगा ना, भाई यह तो अंदर है, इधर लेलो, इधर लेलो, दोनो 90 degree होगा, कोई बात नहीं हो, चार्ज पार्टिकल, चार्ज पार् magnetic field अंदर गया, इधर वैलोस्टी लगा, उधर फोर्स लगा, तो जैसे इधर फोर्स लगेगा, तो यह जाना इधर चाहता था, लेकिन इसको गूमना पड़ेगा, यहां पर पहुचा अंदर वैलोस्टी इधर, इधर भागने कोशिश करेगा, इधर भागने के जब कोशि लोगो, इस पॉइंट पर फोर्स अंदर की तरफ इधर था, इस पॉइंट पर आपका वैलोस्टी इधर था, फोर्स की डिरेक्शन यहां था, इस पॉइंट पर वैलोस्टी इधर था, और फोर्स की डिरेक्शन यहां था, मतलब यह सारे सेंटर की तरफ आ रहे हैं, इस त इधर था, फोर्स लगा, गुम गया, यहां गया, फोर्स लगा, गुम गया, यहां गया, फोर्स लगा, गुम गया, यहां गया, फोर्स लगा, गुम गया, ऐसे सर्कल में पूरा रोटेट कर जाएगा, circle में क्या हो जाएगा rotate कर जाएगा जब ऐसा ही rotate करता है तो circle का radius होता है कि हमने calculate किया था which was mv divided by qb बात थे velocity कौन सी है perpendicular velocity होती है कौन सी velocity है perpendicular होती है यह मैंने पिछली बार इसलिए नहीं बता है यह यह यूज नहीं था यह वैसे तो लिखा हुआ है यह आप देखोगे तो equation of force आपका है उसमें यह return है इतना तो radius हो जाएगा इतना तो यह radius हो जाएगा और time period अगर आप से कोई पूछेगा तो क्या होगा आपने का सर यह था मैं पता था यह होता था 2pi r को चलने में जो velocity लगा वो तो आपने r का value put किया था इसके अंदर और यह 4 value आगे था आपास में 2pi m divided by qb यह तो independent हो था यह सर वैसेटी से कोई बात नहीं यह आपका क्या होगा radius of curvature यह होगा आपका time period क्या होगा आपका time period that was time period यह कितना होगा time period यह क्या होगा आपका that is radius of curvature radius of circle बोलता ना सीधा याड radius of circle चीक है अब हम बात करते हैं case number 30 अब यह कुछ छोटी बाते और लेगे तो ताकि दिक्कत ना हो क्या लिखना है वी perpendicular perpendicular वेलस्टी के बनता है circle वी perpendicular always always produce circle circle in which in which particle particle travel circle लो उन्डबास कराएगा दूस्री बात time period time period of motion of motion is independent is independent of velocity velocity के independent होता है ठीक है तो दो case हुआ थर्ड case के दिरुप से लोगे यह important है आज का जोड़ आपिक हो वह सी पे पूरा depend है इसी को आज ही discuss भी करेंगे case number 3 आपने कासा 2 तो लिखा ही नहीं था कोई बात नहीं 90 degree वाला 2 था 0 degree वाला 1st था यह तो लिख सकते हूं अब आपने बोला कि वी इस इंक्लाइंड वी इस इंक्लाइंड अट एंगल अट एंगल थीटा विद बी वेक्टर वी के साथ वी वेक्टर ने एक एंगल बना रख रहा है आपको कैसे बना सकता है बिटा बिर्कुल आसान है मैंने बोला कैसा सिस्टम है यह direction में तो आपका Uniform Magnetic Field यह क्या आपका Uniform Magnetic Field बार बार लिखो एक बार लिखो आपको एक ही चीज़ा को इस हरटन करता है Uniform कैसे सेम डिस्टेंस है और स्टेट लाइन में फोलो कर रहा है तो इसका value अब यहां हमारा चार्ज पार्टिकल बैठा हुआ है और यह भाग रहा है V velocity से किसी एंगल थीटा पर आपने का सर्फ कहा से वह एंगल थीटा है वहीं भी देलो horizontal से वह एंगल देखा आपने वह थीटा था तो देखो B और V के बीच का एंगल कितना हो गया थीटा हो गया तो अगर यह इस तरह से थीटा है तो क्या इसके component ब्रेक होंगे आपने का सर्फ बिल्कुल ब्रेक होंगे तो कौन-कौन से component होंगे आपने का सर्फ एक तो हो जाएगा इसका perpendicular और एक यह वाला हो जाएगा जो कि होगा parallel perpendicular का मतलब क्या है velocity perpendicular to B velocity parallel to B अब आपने का सर्फ वी parallel इसको आपने बोलेंगे parallel velocity parallel velocity of particle of particle with B vector ठीक है दूसरा जो component है वो क्या है V perpendicular उसको बोले जाएगा perpendicular perpendicular velocity velocity of particle of particle with B vector B vector के parallel है और दूसरा क्या है perpendicular है तो आपने का सर्फ यहां तो हो गया है कांड क्या हो गया आपने का सर्फ वी parallel component the parallel component of velocity the parallel component of velocity will give straight line motion straight line motion आपने का क्यों हो गर ऐसा क्यों बोल रहे हो क्योंकि बेटा जी theta का value क्या है 0 degree theta का value क्या है 0 degree और आपको पता है कि जो force है वो होता है q vb sin of theta जब theta is 0 degree है तो उस condition में तो यह v perpendicular parallel वाल उसको कैसा घुमाएगा straight line तो underline कर तो इस बात को बहुत important है यह straight line motion देगा दूसरा कौन है दूसरा perpendicular भी है दूसरा हमारे पास क्या है perpendicular है तो आपने का सर perpendicular component perpendicular component of velocity will give circular motion circular motion to particle आपने का अक्सर आपने क्यों हो क्यों क्यों थीटा का value कितना है 90 degree और 90 degree में यह गुमाएगा अब यह दौनों एक साथ हो रहे है दौनों क्या हो रहे हैं एक साथ हो रहे हैं तो यह वाला इसको गोल-गोल गुमाएगा यह आगे बढ़ाएगा गोल-गोल गुमाएगा आगे बढ़ाएगा अब देखो गोल-गोल आगे कैसे बढ़ता है गुमता है वह समझो वह समझो कैसे गुमता है देखते हैं अभी देखें कैसे होता है यह हमारा circular motion है कैसे होगा वो भात अलगे देखो हमारा magnetic field उसको ऐसे से खुमाया जाएगा पहले circle बनाते हैं तो लिगे circle बनेगा कैसे वो important है तो आपका magnetic field इधर है यह आपका magnetic field है और velocity जो आपका particle का है वो इधर है perpendicular वाला तो इधर है तो आपने काया sir पता लगाते हैं force कितार है पता लगाते है force कितार है बई circle में गुमाएगा तो किदर गुमाएगा circle में आपने काया sir put your fingers in the direction of magnetic field and place your thumb in the direction of in the direction of देखो यह गया इधर गया downward गया force कितर गया downward तो आपने का सर्फ force जो रहेगा वो नीचे लगए नीचे मतलब पेज के अंदर जाएगा पेज के अंदर जाएगा force force को जो direction है बेटा वो इदार है कैसा है inside the page inside अगर रहेगा तो ये इसको ऐसे ऐसे घुमाएगा मतलब क्या है caution यहाँ जब होगा तो फटाक से नीचे चल जागा मतलब ऐसे घुमाएगा यह ऐसे page के अंदर गोला बनेगा ऐसे अंदर की तरफ ऐसे रोटेट करेगा मतलब कुछ ऐसा होगा लेकिन दिखेगा कहाँ पर page के अंदर ऐसे ऐसे होगा यहाँ पर velocity था खचाक अंदर गया अंदर ले गया यहाँ गया अंदर इधर आ गया इधर आया अंदर इधर अंदर तो मतलब इधर फोर्स इधर है इधर इधर फोर्स नीचे इधर फोर्स उपर Southern अगर इसको 3D में दिखाने कोशिश करूं मैं आपको तो पहली बात 3D में जब दिखो को तो पूरा सर्कल नहीं देखेगा तो एक रिंग दिखेगा आपको एसा रिंग दिखेगा अब इस रिंग के ऊपर अलग अलग डियरेक्शन में वेलोसिटी होगा तो वेलोसिटी पहले तो था यहां अब था नहीं था अब कोई बात नहीं यहां तो दिख रखता है तो मैं ऐसा परपेंडिकर तो बुड़ा दोगे इसको लो जब यह ऐसे था तो फोर्स सेंटर की तरफ था जब यह ऐसे था तो फोर्स इधर था जब वेलोसिटी इधर आया तो फोर्स इधर आया जब velocity इधर भागा, तो force इधर भागा, ठीक है, ये सब कहा है, आपके बाहर जो बैठे है, वो perpendicular velocity की component है, अरे circle में, ये ही तो चीज थी, यार, समझो बात को, ये ऐसा ही तो है, ऐसे खड़ा था, पहले velocity जो था, वो यहां था, sorry, यहां था velocity, तो velocity के अंदर, पेज के अंदर जाता हुआ, आपको force देखे है, इसा, देखो, ये तो है, अगर ये आपका वेलश्टी के component है, देखो, ऊपर जा रहा है, वेलश्टी के अंदर जाता हुआ, ये रहा, बी हमारा इधर है, तो इनके perpendicular page के अंदर जाता हुआ, हमारा क्या था, force था, अंदर जा रहा था, ये था, बी ये था, देख रहा है, ये आपका क्या है, ग्रीन वल आपका क्या है, ये वल आपका क्या है, वी है, इनके perpendicular अंदर के तरफ कौन चला जाएगा, इनके perpendicular आपका इधर जाएगा, तो force इधर लग रहा देखो, अंदर, इधर आओके तो हर point के उपर ये inside ऐसे force act कर इधर से आया, अंदर, इधर से आया, अंदर, तो हर एक में आपको ये force कैसा होगा, अंदर की direction होगा, कैसा होगा, अंदर की direction होगा, 3D में दिखाना होगा मुश्किल हो रहा है, पर आप सोच सकते हैं, ऐसा होगा, ये तो किसकी वज़े से है, perpendicular velocity, और आपका particle ऐसे move करेगा, due to, due to, pedal velocity, और दोनों को अगर आप add करो, तो actually में हो कह रहा है, particle इस point से गोल-गोल घुमना चाहता है, लेकिन आगे बढ़ रहा है, गोल-गोल घुमता हो आगे बढ़ रहा है, गोल-गोल घुमता हो आगे बढ़ता है, तो कैसे बढ़ता है, अगर इस point से आपका particle गोल घुमेगा, आगे बढ़ता है, तो गोल घुमता रहेंगा, और आगे बढ़ता रहेंगा, आगे बढ़ता रहेंगा, इसको फौरड मोशन को देगा, Forer Motion Provided by Paranormal Variosity Subtler Motion Provided by Perpendical Variosity और यह जो combination बना है इसी को हम लोग बोलते हैं Helical Path इसी को हम लोग क्या बोलते है Helical Path Simple है यार एक है Simple है ऐसे ऐसे चलते जा रहे हो आप गुमते गुमते आगे चल रहे हो ऐसे ऐसे गुमते आगे चल रहे हो इसे वे घुमते चल रहे हैं, देखो सिंपल है, वापस दिखा देता हूं आपको कैसे चलना है रुड़े, इदर आप, यह सिस्टम है, तो हो कह रहा है वो देखो, अगर देखा जाया तो ऐसे ऐसे रहता, यह वाला आपका एक मोशन होता, जो आपका परपेंडिकलर दे रहा कैसे होगा, घुमते वे आगे बढ़ो, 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 घु तो radius of curvature अगर पूछेगा तो same भई रहेगा कितना हो जाएगा? perpendicular velocity divided by qb m perpendicular velocity divided by qb तो value कितना हो जाएगा? simple m v sin of theta divided by divided by qb यह value बन गया वो आप से पूछेगा कि भई simple है यार कैसे आया है? simple यह तो आपको derive करना ही अगर derive करना चाहते हो इसको अगर तो simple है कैसे कर दो? आप कर दोगे sir magnetic force और आपका जो centripetal force था वो दोनों कैंसी में तो यह होता है आपका qvb sin of theta और वो आपका होता है m perpendicular का square divided by में और ठीक है तो यहाँ पर perpendicular का value put करोगे तो कितना बनेगा? m v sin theta और उसका क्या हो जाएगा आपका? और उसके divide by में क्या हो जाएगा आपका? r हो जाएगा ठीक है हो जाएगा? r हो जाएगा ठीक है यहाँ से v cancels, sin से sin cancels हो जाएगा तो क्या बचेगा? q b q b r is equals to m v sin theta आपको r चाहिए तो आपको r चाहिए तो क्या हो जाएगा? simple m v sin theta divide by divide by q b प्रूफ परना चाहो तो ऐसे कर सकते हो डारेक्ट लिखना चाहो तो ऐसे लिख सकते हो ठीक है? अब कोशन आप से पूछता है बताओ पिच कितनी होगी? अरे यार देखो बहुत आसान बहुत ही आसान बाते हो रही है यार यह आपको देगा circle और यह आपको क्या देगा? linear pitch का मतलब क्या होता है? linear distance क्या होता है? linear distance यह क्या होता है? इस से associated radius है इस से associated pitch है linear ही आपको क्या देगा? यही आपको देगा pitch और यही आपको क्या देता है यह देता है र, दोनों simple simple सी बाते हैं ठीक है तो कैसे देखें, question अब आप से पुछता है कि time period कितना होगा, तो पहले time period बता लगा लेते हैं शालो, तो आपने कहां sir time period जो होता होता है distance divided by, distance divided by velocity, तो कौन से velocity चल रहे है आप आगे, perpendicular से ठीक है, तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा आपका 2 pi r divided by v perpendicular वही तो time period है, उसे ऐसे आगे जारो, ऐसे ऐसे आगे जारो, ठीक है, तो value put कर दो, आपने कहां sir यह तो independent होता है ना, हाँ, तो value put करोगे तो भी independent आ जाएगा यार, कैसे आएगा, 2 pi r का value अभी निकाला आपने which is request of q multiply sorry, m, qb तो नीचे था, क्या जाएगा यहाँ पर, r का value आपका था, m v sin of theta, divide by, divide by इनका था qb, और इनका perpendicular वही तो value कितना हो जाएगा, v sin theta, v sin theta, v sin theta, cancel हो जाएगा, तो time period कितना हो जाएगा, 2 pi m divided by qb, देखो, independent अभी भी आगया, independent knowledge अभी भी आ रहा है, आपको पूछता है, horizontal motion या फिर बोलता है, pitch, pitch of motion, ठीक है, pitch of motion क्या होता है, इसको लिखते है, capital P से लिखते है, pitch, pitch है क्या चीज़ पहले वो समझो, एक complete circle, एक complete circle में helix जितना आगे जाता है, उसको pitch बोलते है, complete circle में जो आगे जाता है, मतलब आपक particle net से start करेगा, तो ये अपना round पूरा करके यहाँ पहुंच जाएगा, यहाँ पर reach कर जाएगा, यह तो distance इसने travel किया है, यहाँ से यहाँ तक, इसी को बोलते है, pitch, क्या बोलते है, pitch, कैसे निकाले, आपने का सर, time यह रहा, velocity दो है, कौन-कौन से velocity है, आपने का सर, total velocity, तो V इनका एक component यहाँ पे था, कौन सा था, V cos of theta, इनका perpendicular component इधर चला गया था, V sin of theta, यह चले गए थे, circle बनाने में, यह चले गए आपके, horizontal motion में, horizontal motion में, क्या होगा, आपने का सर, देखो, pitch जो है, वो आपका actual में क्या है, distance, और distance भी कैसा, linear, कैसा distance है, linear, तो आपने का सर, P equals to क्या होजागा, distance calculate करना है, तो distance कैसे कैसे क्यों लिख रहे है, आपने का सर, velocity, parallel, multiply by time, आपने का सर, parallel, velocity का value है, V cos theta, और time का value है, वो है, 2 pi m, divide by qb, तो pitch का value कितना हो गया, बेटा, यह हो गया, 2 pi m, V cos of theta, divide by qb, this is the amount of pitch, meters में value आएगा, value किस में आएगा, meters में आएगा, तो यह fundamental है, ध्यान लेना, हमेशा याद रखना, यह जो velocity है, perpendicular velocity, इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, this is paddle velocity, यह बताता है pitch, यह बताता है circle, circle का calibration करना है, इस से करो, pitch का calibration करना है, इस से करो, क्योंकि pitch होता है linear direction में, circle होता है, perpendicular direction में, ऐसे ऐसे आगे बढ़ रहे हो, ऐसे ऐसे बढ़ रहे हो, ऐसे आगे बढ़ रहे हो, ऐसे, ऐसे आगे बढ़ रहे हो, गोल गोल भी हो, ठीक है, तो यह हमारा fundamental है, अब करते हैं, इसके उपर बेज कुछ, तो कोश्चन सामने है उसका solution मैंने कर दिया है पहले से ठीक है उसका reason बस इतना सा है कि ताकि हमारे time थोड़ा सा safe हो जाए यह basic question था इसलिए हमने इसको solve कर दिया है question मैं था कि एक magnetic field है जो one test लाता है और velocity theta 30 degree angle बनाते हुए यहाँ पर ऐसे जा रहा था एक positive electron है तो positive electron जैसी बोला तो उसका mass और charge हमें पता होना अची electron कितना होता है हमें r, t, pitch और trajectory find out करना है तो सबसे पहले था आपने बोला कि sir v is theta in line to b velocity बीटा से theta angle पर है तो trajectory तो कैसा होगा? helical होगा यह तो confirm होगया r चाहिए तो क्या हो जाएगा? m v perpendicular divided by qb simple formula लगाना है तो v perpendicular कितना हो जाएगा? v sin theta रख दिया values सारे answer हो जाएगा time period चाहिए तो time period क्या होता है? वो तो independent of velocity होता है तो 2 pi m divided by qb values रख तो seconds में value जाएगा पीछ क्या होता है? parallel velocity multiply by time period parallel velocity कितना है? v cos 30 multiply by time period time period 2 pi m by qb values रख तो answer meters में जाएगा तो आसान question था ठीक है तो आसान question था इसको हमने देख लिया कोई दिक्करस में नहीं है ठीक है? चलो next question तरफ move करते है question में दिया हुआ है कि एक velocity vector है which is equals to v1 i cap plus v2 j cap in a magnetic field b vector is equals to b0 i cap ठीक है? ठीक है? the mass and charge of particle of particle is m and q find find r t and pitch हमें यह सब find out करते है question में क्या हो लग है? particle का एक velocity vector है जो किसी magnetic field में ही काम करता है तो question में हमें velocity vector गीवन है which is equals to v1 i cap plus v2 j cap हमें question में गीवन है b का value which is equals to b0 i cap अब b0 i cap का मतलब यह तो direction किसका हो गया? b0 का दो दिन बना लो थोड़ा सा यह तो आपका किसका direction हो गया? b0 का इतो आपके b0 के direction b0 i cap यह इधर ही होता positive x अब कोई particle है आपर particle का charge q है? mass m है यह भी हमें पता लग गया अब हो कहता है कि यह जो particle आपको हमने दिया है यह एक velocity से चलता है और velocity यह है v1 i cap मतलब इस direction में velocity का value कितना होग? v1 और v2 j cap इस direction velocity कितना हो जाएगा? v2 actual में देखा जाए तो v1 is parallel velocity and v2 is perpendicular velocity हमसे r पूछा गया है r कौन देगा? v2 तो simple r होता कितना है? पहले वह पता लगा होता आपने कहा सर यह होता है mv perpendicular divided by qb मतलब value कितना हो जाएगा? mv2 divided by qb v2 का value अगरे देखा time period देलो time period क्या होता है? 2Min divided by qb तो यह जाएगा time period में को change होगा नहीं time period में को change होगा नहीं so b का value बहुत करते हो तो b का value यहाँ v0 हो जाएगा so कितना हो जाएगा? 2Min divided by qb अब आप से पूचा किया pitch so pitch क्या होता है? parallel multiplied by time period parallel कौन है ? v1 time period कितना है ? 2 pi m divided by Qb तो pitch का value कितना होगेела ? 2 pi m v1 divided by Qb की एंसर तो यह 3 आपके क्या होगे ? आंशर सुङे b का value भी not होता B का value कितना होगे simple simple है ठीक है simple simple चलो और caution करते हैं हम लोग caution में हमें दिया है velocity vector is equal to 3 i cap plus 4 j cap और हमें दिया है magnetic field जो की है आपका 3 j cap find find r, t and pitch simple है आपको diagram बनाना चाहिए बस आप फिर उसको सरूब कर सकते है diagram में क्या बनाना पड़ेगा आपने का सर बिल्कुल आसान है velocity vector दिया है, b vector दिया है सब बता दो, यह j cap में है इसका मतलब इस direction में कौन है इस direction में हमारे पास कौन है, यह हमारा b vector है जिसका value कितना है, 3 magnitude की बात करोगो, तो 3 है magnitude कितना है, 3 Tesla 3 Tesla direction दे दिया है, direction दे तो दिया j cap को तो दे दिया हमने अब आज बार थोड़ी दो गए अब velocity है तो कोई particle है यहाँ पर जिसका q mass है, m उसका sorry, m mass है, q charge है इसका 3 और 4 तो आपने काला, sir, x direction में तो कितना है, 3 है और y direction कितना है, 4 है value किस में होगा, ms में होगा यहाँ पर भी यह, ms में होगा अब बात आती है, इनमें parallel कोन है, perpendicular कोन है तो यहाँ पर, बेटा, perpendicular हो जाएगा आपका 3 ms पर सेकेंड और parallel कितना हो जाएगा आपका, 4 ms पर सेकेंड देख लो, parallel, perpendicular हमें क्या चाहिए, हमें तो r चाहिए तो r तो क्या होता है mv perpendicular divided by qb q का value तो दिया नहीं, कोई बात नहीं तो b का value तो है, तो आपने का, sir यह हो गया, mv perpendicular का value कितना है, 3 b divided by q और b का value भी कितना है, 3 तो value कितना होगे आपका, m by q यह होगे r का value t चाहिए, तो t क्या होगा 2 pi m divided by qb b का value बुट कर सकते हो, आप यहाँ पर तो कितना हो जाएगा 2 by 3 pi m divided by q यह होगे आपका time period, pitch चाहिए pitch क्या हो जाएगा, v parallel मतलब multiply by time period, तो time period इतना है v parallel 4 है 4 into 2 by 3 pi m divided by q, तो देखो कि 8 by 3, तो pitch कितना होगे आपका 8 by 3 pi m divided by q this is your answer this is your answer this is your answer path कैसा होगा, helical होगा path helical होगा लेकिन upward होगा अब ही ठीक है, यह ऐसे ऐसे घुमाएगा यह चड़ाएगा तो यह उपर की तरफ ऐसे ऐसे चुद जाएगा उपर चुद जाएगा, ठीक है helical path होगा अब होगा ठीक है, तो यहाँ बता देता हम आपको path कैसा होगा helical upward ठीक है, तो यहाँ इस तरह से आपको देखना पड़ेगा ठीक है, देखना पड़ेगा, एक caution और करते हैं थोड़ा सा अच्छा caution है, बढ़िया caution है caution में दिया है, velocity vector, velocity vector caution में हमारा velocity vector हमें दिया है, 3i cap plus 4j cap और हमें दिया है, बेटा, b which is equal to, दे दिया हमें 3k cap find, find r, t and which क्या पता लगाना है, radius, time period और पीछ पता लगाना है, यह एक system है system क्या है वो समझो यार, बहुत सुंदर है यह वाला velocity है और b है, b page के अंदर है, k है न, k cap है k cap है, to k cap है, तो k cap है मतलब वो upward ऐसे ऐसे उपर आ रहा होगा भी पेज से बाहर लेते हैं, हम k को, अंदर होता है, तो minus k देना पड़ता है ठीक है, तो यह तो होगा आपका magnetic field, कितना सुंदर position है देखो यारत यह तो होगा आपका magnetic field, अब क्या हुआ, आप एक सरफ velocity चाहिए यहाँ velocity का particle है, particle का x में velocity 3 meter per second, y में velocity 4 meter per second अब देखो जड़ा, perpendicular component कौन-कौन है? परपेंडिकलर कौन-कौन है? आपने को सरहिए, नहीं! बी अब ऐसे नहीं है बेटा, अंदर है पेज की या बाहर है पेज की उस condition में, वी परपेंडिकलर बोथ आर, बोथ आर, परपेंडिकलर टू बी वेक्टर V1 and V2, perpendicular to V. ठीक है? X ऐर Y दोनों यह perpendicular है, यह जेड के तो यह, यह Y, यह Z है तो X-Y दोनों Z के तो परपेंडिकलर यह होँगी, ना? यह आ पर V-Pरपेंडिकलर का Magnitude कितना हो जाएगा? आप ओगए , saar इसका magnitude कितना हो जाएगा? यह हो जाएगा आपका 42 mars which is 500 meters seconds कितना हो जाएगा 5 meters per second समझ जो बात को दोनों की वज़े से आपको क्या देखने को मिलेगा 5 meters per second की वज़े से आपको इसका पूरा काम करने को मिलेगा तो आप से पूछा जाएगा radius कोई बात नहीं, radius बता हो आप कितना हो जाएगा mv perpendicular divided by qb तो कितना हो जाएगा simple mv perpendicular 5 divided by q multiply by b b का value कितना है 3 तो कितना हो जाएगा value 5 by 3 m divided by q this is your answer ये क्या होगे हमारा answer दूसरा क्या पूछा किया था हमसे time period ये क्या होता है ये होता आपका 2 pi m divided by qb तो b का value है, बागी सब तो कुछ है नहीं तो value हो जाएगा 2 pi m divided by 3 q ठीक है, आप पूछेगा pitch तो pitch कैसे बताओगे भाईया जी, pitch जो होता है वो होता है parallel multiply by time period और parallel velocity यहाँ पर 0 मतलब pitch कितना हो जाएगा 0 no helical motion यहाँ पर motion helical नहीं होगा यहाँ पर जो motion होगा वो कैसा होगा बताओ कैसा होगा बोलो कैसा होगा यहाँ पर circular motion होगा समझे लिए बात को ठीक है तो इस तरह से बात करोगे तो next section में हम लोग मिलेगे Lawrence force के साथ में तब तक के लिए stay safe, stay blessed thank you very much